नमस्कार, राजस्व लेखपाल भर्ती परीक्षा 2020 के लिए संचालित हिंदी के 500 प्रश्नों की इस बृहद श्रृंखला में मैं आशुतोष आप सभी का स्वागत करता हूं। इसके पूर्व में हम लोग 475 प्रश्नों को लेकर के एक दूसरे से परिचित हो गए हैं। आज हम लोग 476 से 500 प्रश्नों को कंप्लीट करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं आज की क्लास।
क्या आप राजस्व लेखपाल भर्ती परीक्षा 2020 के लिए तैयारी कर रहे हैं? तो जुड़िए हमारे 90 दिन के क्रैश कोर्स प्रोग्राम से। इस क्रैश कोर्स का उद्देश्य छात्रों को घर बैठे राजस्व लेखपाल परीक्षा की संपूर्ण तैयारी करवाना है। वीडियो लेक्चर्स, नोट्स और टेस्ट सीरीज के माध्यम से लेखपाल के पूरे पाठ्यक्रम को पढ़ाना और अभ्यास कराना ही हमारा लक्ष्य है, जिसमें आपको मिलेंगे राजस्व लेखपाल के संपूर्ण पाठ्यक्रम को कवर करने के लिए अनुभवी शिक्षकों द्वारा वीडियो लेक्चर्स। साथ ही मिलेगा वीडियो लेक्चर्स में पढ़ाए गए टॉपिक्स का टॉपिक वाइज नोट्स पीडीएफ में। वीडियो लेक्चर्स ज्वाइन करने वाले छात्रों को फ्री टेस्ट सीरीज, जिसमें कि 10 ऑनलाइन टेस्ट और उनकी व्याख्यात्मक हल वाली पीडीएफ होगी, दी जाएगी। ध्यान दें, यह टेस्ट सीरीज परीक्षा से एक से डेढ़ माह पूर्व शुरू होगी। 10 मई से ऑनलाइन वीडियो क्लासेस स्टार्ट होंगी तथा शुरुआती दिनों में आपको दो वीडियो क्लासेस दी जाएंगी, जिसकी संख्या धीरे-धीरे बढ़ाई जाएगी। वीडियो लेक्चर्स में किसी भी एक विषय के टॉपिक के पूरा होते ही उस टॉपिक की पीडीएफ रिवीजन करने के लिए दी जाएगी। वीडियो लेक्चर्स में आपके प्रश्नों एवं डाउट्स का निराकरण संबंधित शिक्षक द्वारा एक ही वीडियो में अलग से वीडियो बनाकर किया जाएगा। जिन आशंकाओं का निवारण व्यक्तिगत रूप से किया जा सकता है, उनके लिए व्यक्तिगत मार्गदर्शन भी दिया जाएगा। सभी वीडियो लेक्चर्स पहले से ही रिकॉर्डेड होंगे तथा लाइव क्लास नहीं होगी, जिससे छात्र अपनी सुविधा के अनुसार किसी भी समय वीडियो लेक्चर्स को देख सकेंगे। वीडियो लेक्चर्स एंड्रॉयड ऐप के माध्यम से आपको दिए जाएंगे तथा वीडियो को ऐप में ही डाउनलोड कर कितनी भी बार देखने की सुविधा मिलेगी। करंट अफेयर से संबंधित वीडियो परीक्षा की निर्धारित तिथि से 20 दिन पहले दिए जाएंगे। यदि परीक्षा के पाठ्यक्रम में कोई बदलाव आता है तो हम उस बदलाव के अनुसार कोर्स को भी अपडेट करेंगे। ये हमारी नैतिक जिम्मेदारी भी है। तो जुड़िए हमारे राजस्व लेखपाल भर्ती परीक्षा 2020 के 90 दिन के क्रैश कोर्स प्रोग्राम से। अधिक जानकारी के लिए 9506742546 पर लेखपाल लिखकर व्हाट्सएप करें या कॉल करें।
देखिए, पहला प्रश्न हमारा 476 के रूप में है। प्रश्न संख्या 476 हम पढ़ेंगे। इस वाक्य को सामान्य भूतकाल में लिखना है। हम पढ़ेंगे एक वाक्य है, इसको वाक्यांश बोलेंगे और इसको सामान्य भूतकाल में लिखना है। ऑप्शन हमारे सामने है। देखिए, इससे पहले कि हम लोग अपनी क्लास को आगे बढ़ाएं, मैं एक छोटा सा निवेदन ये करना चाहूँगा कि यदि आपके पास कॉपी पेन लेकर के आप बैठे हों तो अच्छी बात है, नहीं लेकर के बैठे हों तो आप ले लेंगे तो ज़्यादा बेहतर होगा, क्योंकि कुछ चीज़ें ऐसी भी हो सकती हैं जो आप जान रहे हो लेकिन वो स्लिप कर रही हो, उसको आप नोट कर लें। जो आपको लगे कि नहीं ये नोट करने लायक है उसको आप नोट कर लें। दूसरी चीज़ आपको ये करनी है कि यह जो कक्षा हम लोगों की संचालित होती है ये आत्म मूल्यांकन के लिए होती है, ये आपके सहयोग के लिए होती है। तो निश्चित रूप से यह आपका एक तरीके से अभ्यास प्रश्न ही होता है। तो इसमें आप लगातार मेरे साथ साथ कमेंट करते हुए चलते हैं तो इससे आपका जो ज्ञान है वो और गहरा होता है। और मुझे लगता है कि इस जगह तक पहुंचते पहुंचते हम लोग इस पोजीशन पर पहुंच गए होंगे, हमारी जो स्थिति होगी वो इस इस लेवल पर पहुंच गई, इस स्तर पर पहुंच गई होगी कि अब जो है हमारे पास हिंदी का एक समृद्ध जो है कोश हमारे पास हो गया होगा, जिससे कि हमें अब बहुत कठिनाई नहीं होगी। फिर भी आगे हम लोग बढ़ते हैं कि हम पढ़ेंगे इस वाक्य को सामान्य भूतकाल में लिखते हैं। ऑप्शन हमने देख लिया है, तो इस ऑप्शन के आधार पर हम देखते हैं कि उत्तर हमारा डी सही होगा, हमने पढ़ा, यह सामान्य भूतकाल में होगा। इसकी व्याख्या को देख लिया जाए तो व्याख्या क्या कहती है? व्याख्या यह कहती है कि जिससे भूतकाल की क्रिया के विशेष समय का बोध नहीं होता उसे हम लोग सामान्य भूतकाल कहते हैं। चूंकि भूतकाल के छह भेद बताए गए हैं, उस पर हम लोग चर्चा नहीं करेंगे, उन छह भेदों पर चर्चा नहीं करेंगे क्योंकि पूर्व में भी हम लोग इन सब चीज़ों पे चर्चा कर चुके हैं। तो यहाँ हमें ये जानना है कि जिस भूतकाल की क्रिया के विशेष समय का बोध नहीं होता उसे सामान्य भूतकाल कहते हैं। यानी कि यहाँ हम पढ़ेंगे का सामान्य भूतकाल क्या हो जाएगा, हमने पढ़ा, क्योंकि यहाँ क्रिया के होने का जो है विशेष समय का बोध नहीं हो रहा है। दूसरी चीज क्या है कि जिन वाक्यों के अंत में आ, ई, ए, था, थी, थे आते हैं वो बहुधा सामान्य भूतकाल ही उनको माना जाता है। जैसे मैंने गाना गाया, आ खिलाड़ी खेलने गए, ए श्री राम ने रावण को मारा, आ, तो इस तरीके से जो वाक्य के अंत में जो ये उच्चारण यदि हमको मिलते हैं तो इनको हम लोग सामान्य भूतकाल के रूप में ही समझते हैं। अगले प्रश्न की तरफ हम लोग बढ़ेंगे। भारत धन इंदु बराबर भारतेंदु, ये कौन सी संधि है? वृद्धि संधि, व्यंजन संधि, दीर्घ संधि या गुण संधि? यहाँ यदि त में हलंत रहता तो यहाँ हम लोग व्यंजन संधि की बात कर सकते थे, क्योंकि व्यंजन के साथ स्वर का संयोग हो रहा है, लेकिन यहाँ जब हम लोग देखते हैं कि यहाँ व्यंजन के साथ स्वर का संयोग नहीं है तो ये स्वर का ही, स्वर का, स्वर के साथ ही संयोग हो रहा है। और जब स्वर का स्वर के साथ संयोग होता है तो उसको स्वर संधि कहते हैं। लेकिन स्वर संधि में ये अब कौन सी संधि होगी, तो अ आ के साथ जब ई या ई का मेल हो तो उ ए और उ और उ का मेल हो तो अ और ऋषि का मेल हो तो अर हो जाता है। इसको हम लोग यगुण संधि के परिचय हैं। जैसे अ और ई के साथ ए होगा, ऐसे ही भारत यदि त में हलंत नहीं है तो यहाँ पर इसमें इसके साथ क्या मिला हुआ है, अ मिला हुआ है, और अ का मेल किससे हो रहा है, अ की संधि किससे हो रही है, ह्रस्व ई से। तो इसके साथ संधि होते ही यहाँ पर उच्चारण क्या हमारा यहाँ पर क्या हो जाएगा, ए हो जाएगा, मतलब अब त पर ए की मात्रा लग जाएगी, तो ये हो गया भारतेंदु गुण संधि। ठीक, आगे हम लोग बढ़ेंगे। दिनानुदिन का सामासिक विग्रह क्या होगा, तो दिनानुदिन का जो सामासिक विग्रह है इसको हम लोग देख लेते हैं कि इसका सामासिक विग्रह क्या है। तो चूंकि यहाँ पर दिनानुदिन का दिन के बाद दिन ये आ रहा है हमारा सामासिक विग्रह, तो उत्तर हमारा सी है। और समास कौन सा है, अव्ययी भाव समास। अब अव्ययी भाव समास को थोड़ा सा समझना है कि जिसका उत्तर पद का लोप हो जाता है, अव्ययी भाव उत्तर पद का लोप होता है, और अव्ययी भाव समास में पूर्व पद प्रधान होता है, यानी पूर्व पद प्रधान होता है और उत्तर पद का लोप हो जाता है। और अव्ययी भाव समास को लिंग वचन कारक में बदला नहीं जा सकता, क्योंकि यह अव्यय है, अव्ययी भाव समास यानी कि जिसका व्यय ना हो सके, जिसका व्यय ना हो सके अव्ययी भाव समास कहते हैं। इसी तरह से सामासिक विग्रह करने पर विभक्ति का हम लोग प्रयोग करते हैं। यही कारण है कि सामासिक विग्रह जब किया जाता है तो इसमें विभक्ति का प्रयोग हमें करना पड़ता है। आगे हम लोग बढ़ेंगे अगले प्रश्न की तरफ। निम्न में से कौन सा शब्द पुल्लिंग है? कलश, जड़ता, कृति और काया। तो पुल्लिंग शब्द कौन सा है? तो कलश जो है ये पुल्लिंग शब्द है। जड़ता, कृति, काया से ये जो शेष विकल्प हैं वो सभी स्त्रीलिंग हैं। अब चूंकि थोड़ा सा हम लोग ये जान लें कि तत्सम शब्दों में पुल्लिंग शब्द कौन कौन से हैं, थोड़ा सा एक उदाहरण दिया गया है यहाँ पर, ये आपके शब्द भंडार को और समृद्ध करने के लिए लाल, पालन, लालन, मलय, जलद, सरो, सतीत्व, कृत्व, लाघव, वीर्य, माधुर्य, कार्य। इसी तरह से आगे हम लोग बढ़ते हैं, विनियोग विभाग, सर, सरोवर, परिमाण, परिमार्जन, संस्करण, संशोधन, परिवर्तन, ये हमारे तत्सम में पुल्लिंग शब्द हैं। अगले प्रश्न की तरफ हम लोग चलते हैं। भाषा विज्ञान की दृष्टि से उ किस प्रकार का स्वर है? ये जो दीर्घ स्वर है ये किस प्रकार का स्वर है? तो अब हम लोग बात करते हैं पश्च विवृत, अग्र विवृत, संवृत या पश्च संवृत। तो अग्र विवृत और पश्च विवृत का क्या अर्थ है? पहले तो विवृत को हम लोग समझ लें, विवृत या संवृत का क्या मतलब है इसको हम लोग समझ लें। तो देखिए, कि जिहवा के व्यवहृत भाग की ऊंचाई के आधार पर, जो जिहवा है इसके ऊंचाई के आधार पर हम लोग विवृत या संवृत की बात करते हैं। संवृत स्वर क्या कहलाता है कि जब उच्चारण के समय जिहवा बहुत ऊपर उठी हुई हो और मुख विवर का मार्ग सकरा हो तो इसे संवृत स्वर कहते हैं। और विवृत स्वर क्या कहलाता है, यदि उच्चारण के समय जिहवा निश्चेत पड़ी हो और मुख विवर पूरा खुला होगा तो यह क्या होगा, विवृत स्वर कहलाएगा। अब इस दृष्टि से हम लोग देखते हैं तो संवृत क्या है, ऊ। अब जैसे ऊ का उच्चारण हम लोग करते हैं तो जिहवा जो है एक तो ऊपर उठी रहती है, ऊ ऊपर उठी रहती है, तो यहाँ संवृत हो जाएगा। अतः भाषा विज्ञान की दृष्टि से ऊ तथा ऊ पश्च संवृत स्वर हैं। अब एक इसको और थोड़ा सा पश्च संवृत स्वर को स्पष्ट किया जाए तो जिन स्वरों के उच्चारण में जीभ का पश्च भाग कार्य करता है, थोड़ा सा आप प्रैक्टिकली इसको आजमाइए। ऊ, तो यहां से जीभ ऊपर, यहां हम लोग महसूस करिए कहां से ये जीभ का पश्च भाग ऊपर उठता है। ऊ, तो ये कार्य करता है, उसे पश्च स्वर कहते हैं। जैसे आ, उ, ऊ, ओ और औ, या ये आगत आ। संवृत उन स्वरों को कहा जाता है जिन स्वरों के उच्चारण में मुख्य द्वार खुल, खुला तो रहता है लेकिन लगभग बंद रहता है, ये सकरा हो जाता है। इसको हम लोग संवृत स्वर के रूप में समझते हैं। अगला प्रश्न हम लोग देखेंगे, हिंदी में अल्प विराम का चिन्ह है। हिंदी में अल्प विराम का चिन्ह सर्वविदित है। उत्तर हमारा डी सही होगा। आगे हम लोग बढ़ते हैं, थोड़ा सा अल्प विराम चिन्ह के प्रयोग से संबंधित सावधानियों के बारे में भी हम लोग जान लें। अल्प विराम चिन्ह को तो हम लोग समझ गए, इसके, इससे जुड़ी हुई सावधानियां क्या हैं, सावधानियों के बारे में हम लोग चर्चा कर लें कि वाक्य के बीच में प्रयुक्त पर वाक, वाक्य के बीच में जब शब्द कौन कौन से प्रयुक्त होते हैं, पर, इसी से, इसलिए, किंतु, परंतु, क्योंकि, जिसे, तथापि, इन अव्ययों से पूर्व अल्प विराम का चिन्ह लगाया जाता है। दूसरा, दूसरी सावधानी हमें क्या करनी है कि संबोधन कारक की संज्ञा या संबोधन शब्दों के पश्चात इसका प्रयोग होता है। इसके बाद जिस वाक्य में, अब देखिए, जिस वाक्य में वह, यह, तब, तो या अब इत्यादि का लोप हो वहां अल्प विराम चिन्ह का प्रयोग होता है। जैसे कहना था सो कह दिया, कहना था सो कह दिया, तुम जानो, यहां अब पद लुप्त है, तो यहां जैसे ही इन पदों का लोप होगा, वह, यह, तब, तो या अब, इन पदों का जैसे ही लोप होगा वहां पर किसका प्रयोग होगा, अल्प विराम का। चौथी परिस्थिति क्या है कि जहां शब्दों की पुनरावृत्ति की जाए और भावातिरेक में उन पर विशेष बल दिया जाए, यानी शब्दों की पुनरावृत्ति हो और भावातिरेक में उन पर विशेष बल दिया जाए, वहां पर हमें क्या करना है, अल्प विराम चिन्ह का प्रयोग करना है। यह कुछ सावधानियां हैं। जैसे सुनो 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 वह गा रही है, ये कहा जाता है ना, तो यहां पर सुनो और सुनो के बाद क्या लगेगा, अल्प विराम का प्रयोग हम लोग करते हैं। आगे हम लोग बढ़ते हैं। नेताजी ने कहा था, नेताजी ने कहा था, तुम मुझे खून दो मैं तुम्हें आजादी दूंगा। इस वाक्य में कौन सा चिन्ह लगा है? पूर्ण विराम चिन्ह, अल्प विराम चिन्ह, उद्धरण चिन्ह या प्रश्नवाचक चिन्ह? तो ये जानना चाह रहा है, प्रश्न ये है कि ये जो दोनों चिन्ह हैं इनके बारे में आपकी क्या राय है, इनको किस श्रेणी में आप रखते हैं? तो निश्चित रूप से यहां उत्तर सी होगा। और उद्धरण चिन्ह भी एकल उद्धरण चिन्ह और दोहरे उद्धरण चिन्ह के रूप में हिंदी भाषा में प्रयुक्त किए जाते हैं। तो यहाँ पर दोहरा उद्धरण चिन्ह था, तुम मुझे खून दो मैं तुम्हें आजादी दूंगा। अगले प्रश्न की तरफ हम लोग चलते हैं। निम्नलिखित शब्दों में से एक की वर्तनी शुद्ध है, एक की वर्तनी शुद्ध है, बाकी अशुद्ध है। बात कर लेते हैं। अधीन नहीं होगा क्या होगा? आधीन। आकस्मात नहीं होता है क्या होता है? अकस्मात। आकंठ, यहां थोड़ा सा आपको कंफ्यूजन हो सकता है, तो इसमें अनुस्वार की जगह पंचमाक्षर का प्रयोग होता है। अब बचता है ये हमारे पास एकमात्र विकल्प, आकांड तांडव। आकांड तांडव ये हमारा शुद्ध वर्तनी का शब्द है। आगे हम लोग बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। निम्नलिखित वाक्य में संज्ञा के रूप में का, क्या प्रयोग किया गया है? कौन सा शब्द है इसमें जो संज्ञा के रूप में प्रयोग किया गया है? वह इनमें से एक को जानता है। यहां मैं थोड़ा सा रुकना चाहूंगा ताकि आपके उत्तर को भी मैं लेते चलूं। मुझे लगता है कि स्पीड थोड़ी तेज हो गई है, स्पीड ज्यादा हो गई है। इनमें से वह इनमें से एक को जानता है, तो यहां पर जो सही उत्तर हमारा है वो उत्तर डी, एक को संज्ञा के रूप में प्रयुक्त किया गया है। ठीक, आगे हम लोग बढ़ेंगे अगले प्रश्न की तरफ। निम्नलिखित में से कौन सा शब्द जातिवाचक संज्ञा है? कौन सा ऐसा शब्द है जिससे कि जाति का बोध हो रहा है? तो निश्चित रूप से यहां हम लोग बात करेंगे कि जातिवाचक संज्ञा पर्वत है, नदी, पर्वत, लकड़ी, ये जाति जाति का बोध कराते हैं, ये जातिवाचक संज्ञा है। अगले प्रश्न की तरफ हम लोग बढ़ेंगे। मैं अपने आप कार्य कर लूंगा, वाक्य में रेखांकित सर्वनाम शब्द का भेद क्या है? यहां पर जो ये सर्वनाम शब्द है इसका भेद क्या है? पुरुषवाचक, निजवाचक, निश्चयवाचक या संबंधवाचक? निश्चित रूप से इसका उत्तर आप बी में देना चाहेंगे, क्योंकि यह अपने आप ये स्वयं को संबोधित करने की बात हो रही है। तो जैसे ही स्वयं को संबोधित करने की बात होती है वहां पर निजवाचक सर्वनाम होता है। थोड़ा सा निजवाचक सर्वनाम को हम लोग पारिभाषिक शब्दों में अपनी भाषा में समझने के बाद थोड़ा सा पारिभाषिक शब्दों में देख लें कि जिस सर्वनाम शब्द से निजता का बोध होता हो उसे निजवाचक सर्वनाम कहते हैं। और ये शब्द कर, ये शब्द कर्ता के बोधक तो होते ही हैं, किंतु स्वयं कर्ता नहीं होते या कर्ता का कार्य नहीं होते। ये क्या करते हैं, ये शब्द कर्ता के केवल बोधक होते हैं लेकिन स्वयं में कर्ता नहीं होते। ठीक, आगे हम लोग बढ़ेंगे।
मैं अपना घर मटमैले रंग का रंगवाया है, मैंने अपना घर मटमैले रंग का रंगवाया है। इसमें मटमैला शब्द क्या है? अब यहाँ पर मटमैला शब्द विशेषण है, विशेष्य है, सर्वनाम है या संज्ञा है। निश्चित रूप से आपको पता है कि यह मटमैला जो है एक विशेषण है और यह किसकी विशेषता बता रहा है? अपने घर की विशेषता बता रहा है कि मटमैला रंग से घर को रंगवाया है। ठीक, तो अब चूंकि कुछ अन्य विशेषण विशेष्य की हम लोग बात कर लें तो संज्ञा यहाँ ग्रहण है, विशेषण क्या हो जाएगा? गृहीत या ग्राह्य हो जाएगा। ऐसे ही ग्राम्य का ग्रामीण, इच्छा का ऐच्छिक, ईश्वर का ईश्वरीय। देखिए कहीं कहीं पर टाइपिंग मिस्टेक यदि आपको समझ में आती है तो मैं निवेदन करूंगा कि आप उसको जो है इग्नोर करते हुए आगे बढ़ेंगे, क्योंकि हमारा मूल उद्देश्य टाइपिंग मिस्टेक देखना नहीं है। हमारा मूल उद्देश्य यह है कि प्रश्न में हम सही विकल्प का चुनाव कर पाते हैं कि नहीं। हमारा मूल उद्देश्य यह नहीं है कि प्रश्न की व्याख्या कितनी बड़ी हो रही है या कितनी छोटी हो रही है। हमारा उद्देश्य, मेरा नहीं, मैं आपके आपको संबोधित करके, मैं आप अपने को आपकी जगह पे रख करके बोल रहा हूं कि आपका उद्देश्य यह होना चाहिए कि प्रश्न की व्याख्या देखने की बजाय आप इस पर केंद्रित, आपका ध्यान इस पर केंद्रित रहे कि प्रश्न के दिए गए विकल्पों में सही उत्तर का चुनाव हम कर पाने में कितने सफल हो रहे हैं। ये आपका कार्य है। चलिए आगे हम लोग बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। वह चलते चलते रुक गया, यह वाक्य है, क्या है? सर्वनाम, क्रिया, अव्यय या क्रिया विशेषण। अब इसकी बात हम लोग करेंगे तो निश्चित रूप से यह क्रिया विशेषण है, क्योंकि चलना एक क्रिया है और चलते चलते रुक गया, यानी कि क्रिया की विशेषता क्या है कि चलते चलते रुक जाना, रुकना एक क्रिया है। तो अब थोड़ा सा क्रिया विशेषण अव्यय अव्यय के भेद के बारे में हम लोग जानेंगे। तो मूल रूप से इसको तीन भेदों में बांटा गया और तीन भेद क्या है? मूल, यौगिक, स्थानीय के साथ साथ मूल, इसको मूल क्रिया विशेषण या कुछ और भी हैं रूप के आधार पर, प्रयोग के आधार पर, अर्थ के आधार पर, लेकिन यहाँ हम लोग बात करेंगे रूप के आधार पर क्रिया विशेषण अव्यय के भेद, जो तीन तीन प्रकार से हैं, मूल, यौगिक और स्थानीय। मूल क्रिया विशेषण क्या है कि ऐसे क्रिया विशेषण जो किसी दूसरे शब्दों के मेल से नहीं बनते हैं मूल क्रिया विशेषण कहलाते हैं। अर्थात ऐसे शब्द जो दूसरे शब्दों में प्रत्यय लगे बिना बन जाते हैं वे मूल शब्द कहलाते हैं। अब प्रत्यय लगा करके बनाया जाए तो वो यौगिक हो जाएगा, या अन्य शब्दों के मेल से जब बनेगा यानी योग से जब बनेगा तो यौगिक हो जाएगा। स्थानीय शब्दों का प्रयोग हम लोग ऐसे करते हैं। आगे हम लोग बढ़ेंगे। कटोरे भर उसने खीर खाई में अनुबद्ध संबंध बोधक अव्यय कौन सा है? अनुबद्ध संबंध बोधक कौन सा है? कटोरे, उसने, भर या खाई। तो अनुबद्ध संबंध बोधक क्या होगा? यहां पर अनुबद्ध संबंध बोधक जो होगा वह सही उत्तर हमारा भर होगा। कट, उसने कटोरे भर खीर खाई, तो यहाँ संबंध स्थापित हो रहा है कटोरा से खीर का, और कटोरे में भर कटोरा खीर वो खा रहा है, ठीक। लेकिन और अन्य अनुबद्ध संबंध बोधक अव्यय के कुछ उदाहरणों के बारे में हम लोग जान लें। लगभग मात्र तक अंतर्गत ये अनुबद्ध संबंध बोधक हैं और इसके भेद जो हैं कौन कौन से हैं? सविभक्तिक यानी विभक्ति के साथ हो, बिना विभक्ति के निर्विभक्तिक और उभय विभक्तिक, ये तीन भेद हैं। आगे हम लोग बढ़ेंगे। किस शब्द में गण का प्रयोग कर बहुवचन बनाया जा सकता है? किस शब्द में, सॉरी, किस शब्द में गण का प्रयोग कर बहुवचन नहीं बनाया जा सकता? नेतागण, शिक्षकगण, भक्तगण या देवीगण। क्या देवीगण हो सकता है? तो सही उत्तर जो हम लोग देखते हैं इसका उत्तर होता है डी, देवी में गण सब गण जोड़ करके हम लोग बहुवचन नहीं बना सकते। क्या होगा? नेता से नेतागण होगा, शिक्षक का शिक्षकगण होगा, भक्त का भक्तगण होगा। लेकिन देवी के बहुवचन की जब हम लोग बात करते हैं तो वहां पर हमें देवियों के रूप में उसका प्रयोग करना होता है, देवी का बहुवचन देवियों होगा। आगे हम लोग बढ़ेंगे अगले प्रश्न की तरफ। कौन सा वाक्य भूतकाल का है? सीधा सा प्रश्न है कि कौन सा वाक्य भूतकाल का। थोड़ा सा ठहराव हम लेंगे ताकि आप विकल्पों को पढ़ करके इसका उत्तर दे सकें। मोहनी खाती होगी, उसने खाया है, मोहन ने पढ़ा, यदि वह जाता तो मैं भी जाता। यहाँ केवल भूतकाल की बात कर रहा है, तो इसका जो सही उत्तर है वो सही उत्तर क्या है? ए, यदि वह जाता तो मैं भी जाता। यानी एक क्रिया के साथ दूसरी क्रिया आश्रित है, ये हेतु हेतु मत भूत, ये हेतु हेतु मत भूतकाल है। यदि वह जाता तो मैं भी जाता, यानी एक क्रिया संपन्न होती है, एक क्रिया पर आश्रित दूसरी क्रिया जब होती है तो यहां पर हेतु हेतु मत भूत होता है। आगे हम लोग बढ़ेंगे। भविष्य काल के कितने भेद होते हैं? यह बड़ा आसान प्रश्न है और इसका उत्तर मैं आपसे चाहूंगा, और चूंकि उत्तर तो आपके पास है और इसकी व्याख्या हम लोग देख लें तो इसके तीन भेद हैं। सामान्य भविष्यकाल, रमेश विद्यालय जाएगा। संभाव्य भविष्यकाल जिसकी संभावना है, संभव है या शायद कल परीक्षा हो, ये संभाव्य भविष्यकाल है। हेतु हेतु मत भविष्यकाल, यानी माँ खाना बनाए तो मैं खाऊं, एक क्रिया पर आश्रित दूसरी क्रिया है, तो ये सामान्य संभाव्य और हेतु हेतु मत भूत भविष्यकाल। अगला प्रश्न हम लोग देखेंगे। संगम, संवाद, संतोष, संस्कार, संयुक्त आदि शब्दों में उपसर्ग कौन सा है? इन शब्दों में उपसर्ग कौन सा है? सत्र है या सण है, सन है, तो इन शब्दों में जो उपसर्ग है निश्चित रूप से आपके पास इसका आंसर है सम उपसर्ग। आगे हम लोग बढ़ेंगे अगले प्रश्न की तरफ। वाह क्या सुंदर दृश्य है, यह किस प्रकार का वाक्य है? तो यहाँ पर इसके वाक्य को, यहाँ पर हम जैसे इन चिन्हों के बारे में हमें जानकारी है तो हमें पता है कि ये किस तरीके का वाक्य है। तो इसका जो सही उत्तर है वो ए विस्मयादिबोधक। अगले प्रश्न की तरफ हम लोग बढ़ेंगे। निम्न में से किस विकल्प में त्रुटि नहीं है? यहाँ तीन विकल्प ऐसे हैं जिसमें त्रुटि है और एक ऐसा है जिसमें त्रुटि नहीं है। थोड़ा सा मैं ठहराव लूंगा ताकि आप इसका आंसर दें और हम लोग आगे बढ़ें। तो इसका जो सही आंसर है, इसका सही आंसर है ए, और क्या है कि उस कागज पर मैंने हस्ताक्षर कर दिए। अब चूंकि यहां पर कारक संबंधी कुछ और अशुद्ध और शुद्ध वाक्यों को देख लिया जाए, कहां कहां सामान्य शुद्धियां होती हैं, यदि ये उत्तर आप से आप संतुष्ट नहीं है तो वह बस पर यात्रा करता है, तो क्या बस पर यात्रा, ये पर जो कारक लगा हुआ है यहाँ, ये सही है? यहाँ पर होगा वह बस से यात्रा करता है। ऐसे ही नौकर का कमीज, तो यहाँ नौकर का कमीज की जगह नौकर की कमीज होना चाहिए। सामान्य अशुद्धियां हैं जो हमें जानना चाहिए, ये कारक संबंधी अशुद्धियां हैं। बिना पैसे का किसी भी आदमी को सम्मान नहीं मिलता, तो बिना पैसे का की जगह पे शुद्ध तो ये होता ना कि बिना पैसे के किसी आदमी का सम्मान नहीं होता। ऐसे ही और भी प्रश्न है। शिष्य यज्ञ को लकड़ी लाया, तो यज्ञ को लकड़ी नहीं लाया, यज्ञ के लिए, यज्ञ के लिए लकड़ी लाएगा ना कि यज्ञ को लकड़ी लाएगा। ठीक, आगे हम लोग बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। मानक हिंदी की व्याकरण व्याकरणिक संरचना के संदर्भ में कौन सा तथ्य सही है? व्याकरणिक संरचना की बात करें तो कौन सा तथ्य सही है? मैं एक बार इसको पढ़ता हूं कि मानक हिंदी में दस कारकों के लिए विभक्ति चिन्ह निश्चित हैं। मानक हिंदी की वाक्य संरचना में सामान्यतः पहले क्रिया फिर कर्ता और अंत में कर्म आता है। क्या यह सही है कि सामान्यतः पहले क्रिया फिर कर्ता और अंत में कर्म आता है? मानक हिंदी में केवल एक वचन होता है, ऐसी बात। व्याकरणिक स्तर पर मानक हिंदी के रूप परिवर्तनशील और अपरिवर्तनशील दोनों प्रकार के होते हैं। तो इसका जो उत्तर हम लोग देखते हैं तो उत्तर क्या है? डी उत्तर है, क्योंकि मानक हिंदी की व्याकरणिक संरचना के संदर्भ में जो सही तथ्य है वो यही है कि व्याकरणिक स्तर पर मानक हिंदी के रूप परिवर्तनशील भी हैं और अपरिवर्तनशील भी हैं, यानी दोनों प्रकार के हैं। और मानक हिंदी में जो कारकों की संख्या 10 बताई गई थी इस विकल्प में, वो 10 होगी या 8 होगी। और वाक्य संरचना में पहले कर्ता कर्म और क्रिया का क्रम होता है ना, और इसमें दोनों वचनों का प्रयोग होता है, एक वचन और बहुवचन का भी, बहुवचन दोनों वचनों का प्रयोग होता है। अतः हमारा उत्तर डी सही है। आगे हम लोग बढ़ते हैं।
इस सरल वाक्य को परिवर्तित करना है। अतिथि आए और कार्यक्रम शुरू हुआ। व्याख्या बाद में देखेंगे, पहले आपसे उत्तर हम लेंगे और इसमें विकल्प दिया हुआ है, इन विकल्पों को देख लिया जाए। हम मैं, मैं, मैं पढ़ता हूं आपके साथ ही। अतिथि के आते ही कार्यक्रम शुरू हुआ, अतिथि आए कार्यक्रम शुरू हुआ, अतिथि के आने पर ही कार्यक्रम शुरू हो पाया। दिए हुए वाक्यों में परिवर्तन संभव नहीं है। क्या यह सही है? अब इसकी व्याख्या हम लोग देख ले। मुझे लगता है कि आपके पास इसका उत्तर आ गया होगा, पर्याप्त समय आपको मिल गया है। उत्तर की अब हम लोग बात कर लें, व्याख्या की बात कर लें। तो यहां पर व्याख्या है कि अतिथि आए और कार्यक्रम शुरू हुआ। सरल वाक्य से यह संयुक्त वाक्य होगा। अब चूंकि सरल वाक्य और संयुक्त वाक्य और मिश्र वाक्य के बारे में हम लोग जान लें, तो जिन वाक्यों में केवल एक ही उद्देश्य हो और एक ही विधेय होता हो या होता है उसे सरल वाक्य कहते हैं। संयुक्त वाक्य क्या कहता है? जब दो या दो से अधिक सरल वाक्य योजक के द्वारा एक दूसरे से परस्पर जुड़ते हैं तो उसे संयुक्त वाक्य कहते हैं। और मिश्र वाक्य क्या कहता है कि जिन वाक्यों में एक प्रधान उपवाक्य हो और दूसरा आश्रित उपवाक्य हो वो मिश्र वाक्य कहलाता है। आगे हम लोग बढ़ेंगे अगले प्रश्न की तरफ। किस शब्द में विसर्ग संधि है? विसर्ग संधि किस शब्द में है? तो हिमालय, अहंकार, उल्लास। लेकिन यहाँ जो दुष्कर है यहाँ पर क्या हो जाएगा? हमारा विसर्ग संधि हो जाएगा। कैसे? तो हम लोग देखते हैं कि दुह धन कर, विसर्ग के साथ क का प्रयोग होता है तो यह क्या हो जाएगा? विसर्ग संधि हो जाएगा। बाकी हिमधन आलय, यहाँ पर अ के साथ आ यानी दीर्घ स्वर संधि, उल्लास उत धन लास, यहाँ त में हलंत लगा हुआ है यानी कि व्यंजन का स्वर के साथ संबंध हो रहा है, व्यंजन संधि। अहंकार अहम धनकार, ये भी म के साथ अ का संयोजन हो रहा है तो ये भी क्या हो जाएगा? व्यंजन संधि हो जाएगा। आगे हम लोग बढ़ेंगे, दुर्जन का संधि विच्छेद होगा, अभी हम लोग पहले ही देखे थे, तो इसका जो सही उत्तर होगा ये हम लोग चर्चा कर लेते हैं यहाँ कि दुर्जन का जो संधि विच्छेद है वो दुह धन जन यानी दुर्जन, यह विसर्ग संधि है। अब थोड़ा सा विसर्ग को हम लोग जान लें कि विसर्ग के पहले अ आ को छोड़कर कोई अन्य स्वर हो, यानी अ आ को छोड़कर यह विसर्ग हो गया, यह विसर्ग हो गया, इस विसर्ग से पूर्व अ और आ को छोड़कर कोई भी अन्य स्वर हो और बाद में कोई स्वर हो, कोई भी अन्य स्वर हो और बाद में कोई भी स्वर हो, ये एक तो पहले पहली कंडीशन यह है कि इसके पूर्व में अ आ को छोड़कर कोई स्वर हो और इसके बाद इसके बाद कोई भी स्वर हो, चाहे अ हो आ हो, कोई स्वर हो, या किसी भी वर्ग का वर्गीय व्यंजन की बात करें तो क, च, ट, त और प, ये वर्गीय व्यंजन आता है। कोई भी इसमें से कि, किसी भी वर्ग का तीसरा, चौथा और पांचवा वर्ण हो, या अंतस्थ व्यंजन की बात कर ली जाए य, र, ल, व, ह हो, तो कोई भी, मतलब इसमें से कोई भी हो तो क्या हो जाएगा, विसर्ग र में परिवर्तित हो जाएगा। स्पष्ट हो रहा है? फिर से हम लोग समझ लें, यानी कि विसर्ग के पूर्व अ या आ को छोड़कर कोई स्वर हो, और ये एक कंडीशन। र कैसे होता है, विसर्ग का र में परिवर्तन कैसे होता है, इसको हम लोग समझ रहे हैं कि विसर्ग से पूर्व अ और आ को छोड़कर के कोई भी स्वर हो और इसके बाद, मतलब अ आ को छोड़कर के कोई स्वर आ गया, अब इसके बाद क्या क्या आएगा तो र होगा, कोई भी स्वर आ जाए या वर्गीय व्यंजन का तीसरा, चौथा और पांचवा वर्ण आ जाए, या य र ल व ह हो जाए, य र ल व ह हो तो विसर्ग किसमें परिवर्तित हो जाएगा, र में परिवर्तित हो जाएगा। जैसे निधन आशा निराशा, दो धन दशा दुर्दशा, आशीष धनवाद आशीर्वाद, ऐसे ही आगे हम लोग बढ़ेंगे। सद्भावना शब्द में समास है, कौन सा समास है, समास के बारे में हम लोग विस्तार से पढ़े हैं। अव्ययीभाव समास, तत्पुरुष समास, कर्मधारय समास और द्विगु समास, कौन सा समास है तो इसकी व्याख्या हम लोग देख लें। सद्भावना यानी सच्ची भावना की बात हो रही है और इसमें विशेषण और विशेष्य का संबंध है। भावना कैसी है तो सच्ची है, भावना बुरी नहीं है, सच्ची है, यानी विशेषण और विशेष्य का संबंध है। ठीक, तो जब विशेषण और विशेष्य का संबंध निर्धारित होता है तो वहां कर्मधारय समास होता है। थोड़ा इसको और विस्तार देंगे तो जिस समास के समस्त पद का उत्तर पद प्रधान हो और पूर्व पद उत्तर पद में विशेषण विशेष्य का संबंध हो, विशेष्य विशेषण का संबंध हो, वहां क्या होता है, कर्मधारय समास होता है। जैसे देहलता, देहरूपी लता, प्राण प्रिय, प्राण के समान प्रिय। ठीक, चलिए इस तरह से हम लोगों की यह श्रृंखला समाप्त होती है और मैं आप लोगों का बहुत बहुत आभार व्यक्त करना चाहता हूं, आभारी हूं सहयोग के लिए। धन्यवाद, नमस्कार।
क्या आप राजस्व लेखपाल भर्ती परीक्षा 2020 के लिए तैयारी कर रहे हैं? तो जुड़िए हमारे 90 दिन के क्रैश कोर्स प्रोग्राम से।
इस क्रैश कोर्स का उद्देश्य छात्रों को घर बैठे राजस्व लेखपाल परीक्षा की संपूर्ण तैयारी करवाना है। वीडियो लेक्चर्स, नोट्स और टेस्ट सीरीज के माध्यम से लेखपाल के पूरे पाठ्यक्रम को पढ़ाना और अभ्यास कराना ही हमारा लक्ष्य है, जिसमें आपको मिलेंगे राजस्व लेखपाल के संपूर्ण पाठ्यक्रम को कवर करने के लिए अनुभवी शिक्षकों द्वारा वीडियो लेक्चर्स। साथ ही मिलेगा वीडियो लेक्चर्स में पढ़ाए गए टॉपिक्स का टॉपिक वाइज नोट्स पीडीएफ में। वीडियो लेक्चर्स ज्वाइन करने वाले छात्रों को फ्री टेस्ट सीरीज, जिसमें कि 10 ऑनलाइन टेस्ट और उनकी व्याख्यात्मक हल वाली पीडीएफ होगी, दी जाएगी। ध्यान दें, यह टेस्ट सीरीज परीक्षा से एक से डेढ़ माह पूर्व शुरू होगी। 10 मई से ऑनलाइन वीडियो क्लासेस स्टार्ट होंगी तथा शुरुआती दिनों में आपको दो वीडियो क्लासेस दी जाएंगी, जिसकी संख्या धीरे धीरे बढ़ाई जाएगी। वीडियो लेक्चर्स में किसी भी एक विषय के टॉपिक के पूरा होते ही उस टॉपिक की पीडीएफ रिवीजन करने के लिए दी जाएगी। वीडियो लेक्चर्स में आपके प्रश्नों एवं डाउट्स का निराकरण संबंधित शिक्षक द्वारा एक ही वीडियो में अलग से वीडियो बनाकर किया जाएगा। जिन आशंकाओं का निवारण व्यक्तिगत रूप से किया जा सकता है, उनके लिए व्यक्तिगत मार्गदर्शन भी दिया जाएगा। सभी वीडियो लेक्चर्स पहले से ही रिकॉर्डेड होंगे तथा लाइव क्लास नहीं होगी, जिससे छात्र अपनी सुविधा के अनुसार किसी भी समय वीडियो लेक्चर्स को देख सकेंगे। वीडियो लेक्चर्स एंड्रॉयड ऐप के माध्यम से आपको दिए जाएंगे तथा वीडियो को ऐप में ही डाउनलोड कर कितनी भी बार देखने की सुविधा मिलेगी। करंट अफेयर से संबंधित वीडियो परीक्षा की निर्धारित तिथि से 20 दिन पहले दिए जाएंगे। यदि परीक्षा के पाठ्यक्रम में कोई बदलाव आता है तो हम उस बदलाव के अनुसार कोर्स को भी अपडेट करेंगे। ये हमारी नैतिक जिम्मेदारी भी है। तो जुड़िए हमारे राजस्व लेखपाल भर्ती परीक्षा 2020 के 90 दिन के क्रैश कोर्स प्रोग्राम से। अधिक जानकारी के लिए 9506742546 पर लेखपाल लिखकर व्हाट्सएप करें या कॉल करें।